Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। मेरा नाम है कृष्णा राजपूत। तो आज ये जो क्लास होने वाली है ये Work Profile पे होने वाली है। किसकी? जो लोग तैयारी कर रहे हैं Central Warehousing corporation, जो वैकेंसी आई है 2023 में, यानी अभी आई है, उसमें जो junior assist, junior technical assistant की जो पोस्ट है, अब मोस्टली स्टूडेंट का भाई आ, ये कंफ्यूजन है कि सर इसमें करना क्या होता है, इसकी Work Profile क्या है। ठीक है, तो आज हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। I hope आप लोगों ने इसके बारे में सारी चीज़ें जान ली होंगी और आप तैयारी भी कर रहे होंगे। ठीक है, अगर तैयारी नहीं कर रहे हैं तो हम बताएंगे आपको तैयारी कैसे करनी है। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। तो ध्यान से देखना है, पूरा देखना है, ठीक है, देखना पूरा है, ऐसा नहीं कि बीच में छोड़ देना है। तो ये सेशन जो है वो पूरा देखना है आपको। देखिए, जो आपका जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट है cwc में, उसकी job profile क्या होती है। तो देखिए job profile में क्या होता है, इसके receive sample and enter in और register, get a same arranged in the sample room, may assist in preparing analysis report. तो देखिए जो आपका जो जेटीए है, junior assistant, junior technical assistant, वो क्या करेगा, सैंपल को रिसीव करेगा, ठीक, और उसको क्या है रजिस्टर में एंट्री करेगा, यानी रजिस्टर में एंट्री करना और उसको सैंपल रूम में क्या करना, अरेंज करना, और क्या कहें एनालिसिस रिपोर्ट को तैयार करना, एनालिसिस रिपोर्ट को तैयार करना, यानी कि देखो सैंपल को रिसीव करेगा, रजिस्टर, रजिस्टर में नोट करेगा उसको या जो भी है, ठीक है, उसका भाई पूरा आपके पास ब्यौरा होना चाहिए। इसके बाद क्या करना, रिपोर्ट को प्रिपेयर करना, तो ये काम है, ठीक है। यानी कोई सैंपल आया भाई, अब उसको क्या करना है, आपको रिसीव करना है सैंपल और उसको एक सही रिपोर्ट बनानी है, ठीक है, रिपोर्ट बनानी है, सिंपल सी बात है, रिपोर्ट बनानी पड़ेगी, जो सैंपल है उसकी जानकारी उसमें नोट करनी है। इसके बाद है check the maintenance of references type of sample arranged by the dusting operator, ठीक है, डस्टिंग ऑपरेटर के द्वारा जो भी आ, जो सैंपल है, ठीक है, उसको क्या करना, उसके आ, उसको मेंटेन करना या उसके मेंटेनेंस को चेक करना, ये भी किसका काम है, junior assistant, junior technical assistant का काम है, ठीक है। तो ये सारे काम होते हैं, और भी काम होते हैं, देखो और भी को, कोई भी काम दिया जा सकता है, ऐसा जरूरी नहीं है कि एक ही काम होगा, और भी काम दिए जा सकते हैं। जनरली Work Profile में यही सब आता है, ठीक है, सैंपल को कलेक्ट करना, एनालाइज करना, ठीक है, और उसकी सही एक रिपोर्ट तैयार करना, ठीक है, सैंपल। हाँ, इसके बाद responsible for physical verification, quality, quality and quality of stock. तो यानी कि फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी इसी की होती है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। क्वालिटी को चेक करना और स्टॉक के क्वालिटी को चेक करना, स्टॉक के क्वालिटी को वेरीफाई करना, ये सभी काम होता है किसका, इसी का, जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट का, ठीक है। तो जो भी आपका, जो भी आपका सैंपल है, स्टॉक, जो भी स्टॉक में सैंपल है या स्टॉक में जो भी मटेरियल रखा हुआ है उसकी क्वालिटी को चेक करना और उसको वेरीफाई करना, ठीक है। तो ये सभी काम किसके हैं, इसी के हैं, ठीक है, जो जिसकी आप तैयारी कर रहे हो। और नहीं तैयारी कर रहे हो तो भाई तैयारी स्टार्ट कर दो, ठीक है। अच्छी आ, अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके पास, ठीक है। हाँ, एक गवर्नमेंट जॉब हो जाएगी आपके पास। और आपको पता है कि आजकल जो वैल्यूज हैं ये गवर्नमेंट जॉब की ज़्यादा हैं, ठीक है। प्राइवेट वाले को कोई नहीं पूछता है, जैसे मैं <laughs> ठीक है। तो जिन लोगों ने तैयारी नहीं स्टार्ट की है तो प्लीज़ तैयारी को स्टार्ट करें, ठीक है, और जॉब को अपना बनाएं। इसके बाद क्या है, check the quality of food grain at the time of receipt and issue. जब देखिए जब जब हम कोई सैंपल रिसीव करते हैं, ठीक है, जब जैसे मान लो हमने फूड ग्रेन को रिसीव किया या जब हमने रिसिप्ट ली उसकी, तो उसकी क्वालिटी को क्या करना, चेक करना। सिंपल ही है, जब भाई लिखा ही है, हाँ, जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट, ठीक है, हाँ, तो जो क्वालिटी है उसी को वेरीफाई करना होता है, ठीक है। ये जो है इसकी Work Profile है। इसके बाद perform other related work as may be assigned from time to time, और वो सभी वर्क पे परफॉर्म करना होता है जो आपको टाइम टू टाइम असाइंड किए जाएंगे। मतलब कि टाइम आपको चेंज किया जा सकता है कि भाई अब आप ये करेंगे, अब आप ये करेंगे, तो उन सभी पे आपको क्या करना होता है, परफॉर्म करना होता है। तो ये सारे जो हैं ये आपके ये Work Profile के अंतर्गत आते हैं। अगर मान लो आप, अगर आप cwc में जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट बन जाते हैं तो ये सारे काम आपको करने होंगे, ठीक है। तो अब ये आप काम तभी कर पाओगे जब आप तैयारी करके सिलेक्शन लोगे, तैयारी करके सिलेक्शन लोगे तभी कर पाओगे। ऐसा तो है नहीं कि हम घर बैठ के भाई क्वालिटी चेक कर लेते हैं, हम सीधे कह देते हैं ये फूड ग्रेन खराब है, ये बहुत अच्छा है, इसको खरीदो, इसको बेचो। भाई सिंपल सी बात है, ऐसा तो कर नहीं पाओगे। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको तैयारी करनी होगी। तैयारी के लिए आपको चाहिए क्या, प्रॉपर गाइडेंस। सबसे जरूरी होता है सर प्रॉपर गाइडेंस। तो प्रॉपर गाइडेंस आपको जहां पर भी मिले, या आप खुद ही तैयारी कर सकते हैं तो खुद ही तैयारी करिए, ठीक है। नहीं तो आप यहां पर भी इनरोल कर सकते हैं। यहां पर cwc का बैच जो है ये स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। इसमें भी आप जो है इनरोल कर सकते हैं, ओके। हाँ, तो इसमें इनरोल करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, हम बताते हैं आपको कैसे इस बैच में इनरोल करना है, cwc के बैच में, ठीक है। अगर आप खुद ही तैयारी कर रहे हैं तो आपको इस बैच में एनरोल करने की जरूरत नहीं है। अगर देखो सब जो काम खुद हो जाते हैं ना वो दूसरे से नहीं हो पाते या हम वैसे नहीं कर पाते हैं, सीधी बात है। अगर आपसे नहीं हो रहा है तब की बात है ये। तो सिंपली आपको क्या करना है, adda247 के एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है या गूगल पे सर्च करना है adda247। सर्च किया हमने, फिर इसके बाद ये है इस तरह का प्रीफेस खुल के आ जाएगा। तो सबसे पहली वाली वेबसाइट पे हमें क्लिक करना है जहां पर लिखा हुआ है adda247 India largest learning platform. इस पर क्लिक कर देंगे हम।
क्लिक करने के बाद ये लिखा है ऑल कोर्सेस। ऑल कोर्सेस में जाने के बाद गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स में जाएंगे और नीचे सबसे दिया होगा Agriculture. Agriculture में जाने के बाद ये लिखा है कॉटन, ये तो नहीं है, Central Warehousing corporation. यहां पर भी देखो जिस, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो वो सारे एग्जाम्स लगभग सभी दिए हैं, सभी दिए हैं। तो जो भी आप इन, जिसमें भी इनरोल करना चाहो कर सकते हो। तो यहां पर हम बताते हैं आपको Central Warehousing corporation. तो ये दिया है Central Warehousing corporation. ये बैच जो है इसमें सारी, ये सारी फैकल्टी आपको पढ़ाने वाली है, मैं भी आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो अगर मान लो आपको इसमें इनरोल करना है तो आप इस, इस पे क्लिक कर देंगे। अब इसमें इनरोल करने के लिए आप क्या करेंगे, बाई नाउ पे जाएंगे और कोड यूज करना है आपको वाई आठ सौ छब्बीस ए, वाई आठ सौ छब्बीस ए लगाएंगे, अप्लाई करो तो ये लगभग उनतीस सौ नवासी रुपए मिल जाएगा, टू नाइन एट नाइन में मिल जाएगा। ये बैच आपको इतने में मिल जाएगा, यानी कि इस बैच की ये फीस है। अब इसमें हम बताते हैं आपको क्या क्या मिलने वाला है। हाँ, कोड याद रखना है वाई आठ सौ छब्बीस ए, ठीक है, तभी मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, अदरवाइज हो सकता है प्राइस ज्यादा दिखे आपको, है ना। वाई आठ सौ छब्बीस ए, इतनी भी ज्यादा प्राइस नहीं है, आसानी से इनरोल कोई भी इनरोल कर सकता है, अफोर्डेबल प्राइस है, ठीक है। हाँ, एक चीज और समझ लो कि अगर हमें मान लो सर स्टडी प्लान चेक करना हो कि सर क्या क्या मिलेगा इसमें, तो मैं बता दूं इस बैच में आपको क्या क्या मिलने वाला, वाला है। दो सौ हावर्स की, टू हंड्रेड हावर्स की ऑनलाइन लाइव क्लास मिलेगी, रिकॉर्डेड मिलेगा, टेस्ट सीरीज भी मिलने वाली है और आपको ई बुक भी इसमें मिलने वाली है, ठीक है। हाँ, न्यू ई बुक मिलेगी आपको, पीडीएफ जो क्लास पीडीएफ नोट्स हैं वो आपको डाउनलोड, डाउन, डाउनलोड कर सकते हो, ठीक, यानी कि आप पीडीएफ ही निकलवा सकते हो, प्रिंट निकलवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसमें अगर हम बात करें स्टडी प्लान की, तो स्टडी प्लान हम आपको बता देते हैं, ये दिया है स्टडी प्लान, इस पर क्लिक कर दो तो ये आ गया। स्टडी प्लान पे क्लिक करेंगे तो ये आपका स्टडी प्लान खुल के आ गया है। तो यहाँ पर सारी क्लासेस लिखी हुई हैं, कब कौन सी क्लास चलने वाली है, कौन पढ़ाएगा, टाइमिंग क्या रहेगी, ये सारा स्टडी प्लान में दिया हुआ है। तो आप लोग स्टडी प्लान को एक बार चेक कर सकते हो, ठीक है। हाँ हाँ, चौदह सितंबर से इसकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है, चौदह सितंबर, यानी कि जो इसकी जो क्लासेस है वो कल से स्टार्ट हो जाएंगी। टाइमिंग रहेगी एक से दो बजे एनिमल हस्बेंड्री क्लास चलेगी जो आपको हिना मैम पढ़ाने वाली हैं। संदीप सर की तीन से चार बजे क्लास चलेगी जो क्रॉप प्रोडक्शन पढ़ाएंगे। आकाश सर की जो क्लास है आ, वो चलेगी पांच से छह, ठीक है। हाँ चलिए, तो इतना बहुत है, ठीक है। तो जाइए एनरोल करिए और तैयारी को करिए स्टार्ट। अगर आप अभी तक आपने तैयारी नहीं स्टार्ट की है तो स्टार्ट करिए तैयारी को अपनी। चलिए, ओके, थैंक यू।